सो हेलो गाइस, तो 4 दिसंबर के इंपॉर्टेंट Current Affairs का जो हमारा सेशन है आज मॉर्निंग में अपलोड नहीं हुआ था। क्या कारण था, क्यों अपलोड नहीं हुआ, ये सब बात मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। अभी टाइम वेस्ट नहीं करेंगे इन सब चीजों में, अभी हम सेशन स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में IDRCL के नए अध्यक्ष कौन बने? तो आंसर होगा नारायण शेषाद्री। IDRCL की फुल फॉर्म क्या होती है? India debt resolution company limited. और याद रखना, अभी इसके नए अध्यक्ष बन गए हैं नारायण शेषाद्री। उन्होंने किनका स्थान लिया? दिवाकर गुप्ता का स्थान लिया है। और ये दिवाकर गुप्ता का नाम भी ध्यान रखना, बहुत जल्द इनका नाम हम न्यूज में पढ़ेंगे क्योंकि NARCL के ये नए अध्यक्ष बनने वाले हैं। अभी बने नहीं है, लेकिन ऐसी चर्चा है ये बनेंगे। NARCL मतलब होता है national asset reconstruction company limited. अब क्वेश्चन तो हमने पढ़ लिया कि इसके ये अध्यक्ष होंगे, उसके ये अध्यक्ष बनेंगे, लेकिन मतलब समझ में नहीं आया होगा कि इसका मतलब है क्या। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप बिल्कुल ध्यान से सुनना, मैं आपको समझाता हूं। तो ये जो IDRCL है और NARCL, इनको संयुक्त रूप से बोला जाता है बैड बैंक। अब बैड बैंक मतलब क्या हो गया? तो आप कह सकते हो ये एक ऐसा संगठन है जो बैंकों के जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स होते हैं उनको खरीदेगा और उसे मार्केट में बेचेगा। ये इसका मुख्य रूप से काम होगा। बिल्कुल सिंपल शब्दों में मैंने आपको बता दिया। आपको मैं उदाहरण से भी समझाऊंगा ताकि आपको चीजें क्लियर हो। देखो, हमारे जो भी नॉर्मल बैंक होते हैं जिनमें आप अपना पैसा जमा करते हो या जहां से लोन लेते हो, तो आपने कई बार सुना होगा कि इस बैंक का नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स NPA बहुत ज्यादा हो गया, ये डूब गया बैंक। और ये होता क्या है NPA मतलब, जैसे कि मान लो आपने किसी बैंक से लोन लिया और वो लोन आपने चुकाया नहीं, और इसी तरह से बहुत सारे लोगों ने उसका लोन नहीं चुकाया, तो भाई बैंकों की जो मेन कमाई है वो कहां से होती है? लोन के जरिए जो आप इंटरेस्ट पे करते हो वही तो उनकी कमाई है। अब आप कहोगे कि लोन लेने के लिए हमने अपना घर गिरवी रखा हुआ है, हमारे घर के कागज कागज उनके पास है, हमारी कार, जमीन, ये सब उनके पास है। वो भले ही है, लेकिन उससे वो पैसे तो नहीं निकाल पाएंगे ना, वो तो उनके पास रखे हुए हैं, आपके घर के कागज रखे हुए, आपकी दुकान के कागज रखे हुए हैं, लेकिन काम तो पैसे से चलेगा ना। तो अगर बहुत सारे लोग बैंकों का लोन नहीं चुकाएंगे, इसका मतलब क्या कहा जाएगा, उसका जो NPA है वो बहुत ज्यादा है। अब इसी समस्या को सुधारने के लिए, जैसे कि एक उदाहरण ले लेते हैं, यस बैंक का उदाहरण लेते हैं। आपको पता है बहुत गंभीर अवस्था में आ गया था कुछ समय पहले ये, इसका NPA बहुत ज्यादा हो गया था, मतलब लोगों ने इसे लोन ले लिया और लोन नहीं चुकाया। तो फिर सरकार ने क्या कहा, एक संस्था की स्थापना की थी जिसे कहते हैं NARCL। Full form मैंने आपको बताई, national asset reconstruction company limited. तो ये क्या करता है, ये बैंक को बोलता है कि आपके पास जितना भी NPA है, उनके कुछ ना कुछ तो मॉर्गेज आपने रखे होंगे, किसी के दुकान के कागज होंगे, जमीन के कागज होंगे, गाड़ी होगी, मोटर जो भी है, वो आप मुझे भेज दो, मैं आपको उसके बदले में पैसा दे दूंगा। आपने मतलब मान लो आ, ये बैंक कहता है कि मैंने मार्केट में एक लाख करोड़ रुपए लोगों को लोन दिया हुआ है और वो लोन चुका नहीं रहे हैं, लेकिन उसके बदले में उनके मॉर्गेज मेरे पास रखे हुए हैं, जिसके बदले में, जिसके एवज में मैंने लोन दिया था। तो ये जो NARCL संस्था है ये कहती है कि वो मॉर्गेज जो भी कागज थे वो आप मुझे दे दो, पैसे मैं आपको दे दूंगा। लेकिन स्टार्टिंग में ये केवल 15% पैसा उसको देता है बैंक को। अब बैंक कहता है कि ये तो 15% है, बाकी 85% पैसा का है। तो फिर ये कहता है आप जो ये मुझे सामान दोगे मैं इसको मार्केट में बेचूंगा, वहां से जो पैसा आएगा उसके बाद मैं आपको 85% पैसा दे दूंगा। तो बैंक कहता है ठीक है। अब इसके बाद सरकार ने ये IDRCL संस्था का निर्माण किया, India debt resolution company limited. ये क्या काम करती है? ये जो मॉर्गेज आया है बैंक से, जिसको लिया है किसने, NARCL ने खरीदा है, इसको मार्केट में बेचने का काम ये संस्था करती है था। और इन दोनों को मिलाकर के ही कहा जाता है बैड बैंक। इसीलिए मैंने आपको डेफिनेशन बताई थी बिल्कुल सिंपल शब्दों में बैड बैंक की। क्या है बैड बैंक? ये एक ऐसा संगठन है जो बैंकों के एनपीए को खरीदेगा और उसे मार्केट में बेचेगा। एक तो खरीद रहा है और दूसरा बेच रहा है। और जब भारत सरकार ने एक आध साल पहले इसका निर्माण किया था, शायद 2022 में, तब भारत सरकार ने NARCL को 30,600 करोड़ रुपए दिए थे। उस पैसे का ये क्या करता है? तो जब इसने बैंक से वो मॉर्गेज लिए थे, जिसको लोगों ने, जिसको कंपनियों ने लोन लेते वक्त गिरवी रखा था, तो उसके एवज में इसने 15% पैसा दिया था। वो पैसा कहाँ से देगा? ये इसी पैसे में से दिया जाता है। तो याद रखना, अभी आपको समझ में आ गया होगा इन दोनों टर्म का मतलब क्या है। तो IDRCL इसके अध्यक्ष बन गए हैं नारायण शेषाद्री। मैंने इस क्वेश्चन को समझाने में थोड़ा सा समय लिया, लेकिन इंपॉर्टेंट था ताकि आपको ये चीजें समझ में आए। बाकी सारंग देव, अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने टीबी सलाहकार समूह में इनको शामिल किया था, था और अमोल मजूमदार भारतीय महिला क्रिकेट टीम के ये कोच बने हैं। अगला फिर बताइए, अभी हाल ही में वैश्विक प्रौद्योगिकी सम्मेलन का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा भारत में। तो ये है ग्लोबल टेक्नोलॉजी समिट, इसका आयोजन कब से कब तक? 4 से लेके 6 दिसंबर 2023 तक। इस बार ये इसका 8वां संस्करण है। इसका आयोजन हुआ भारत में, भारत में भी कहा, नई दिल्ली में। और इसका उद्घाटन किसने किया? हमारे जो विदेश मंत्री हैं सुब्रमण्यम जयशंकर ने। यहाँ पर डेटा प्राइवेसी, एक्सपोर्ट कंट्रोल और राजनीति को प्रभावित करने वाली टेक्नोलॉजी पर चर्चा की गई। और इस बार इसकी थीम रही जियोपॉलिटिक्स ऑफ टेक्नोलॉजी। और इससे पिछला वाला 2022 में जो 7वां संस्करण था वो भी नई दिल्ली में हुआ था। और इससे पिछले साल वाला 2022 में जो 7वां संस्करण था वो भी नई दिल्ली में ही हुआ था। अभी मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट सम्मेलनों का रिवीजन कराऊंगा जो हमने 2023 में पढ़े हैं सारे। जैसे कि अभी वन वर्ल्ड टीबी समिट का आयोजन हुआ था वाराणसी में। और अभी भारत टेक्स 2024 का आयोजन कहाँ पे होगा? यहाँ पे, यहाँ पे टेक्स मतलब हो गया टेक्सटाइल।
नई दिल्ली में होगा। ये दुनिया का सबसे बड़ा टेक्सटाइल शो होगा। और एआई सुरक्षा पर पहला शिखर सम्मेलन हुआ अभी यूके में। और अभी मोदी जी ने सातवें इंडिया मोबाइल कांग्रेस का उद्घाटन भी किया था, कहाँ पे? नई दिल्ली में। और अभी ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट 2023 का आयोजन ये हुआ मुंबई में। और आसियान पर्यटन फोरम 2024 की मेजबानी ये करेगा लाओस। आप मुझे बताओ इस बार आसियान समिट को किसने होस्ट किया 2023 में, इसकी अध्यक्षता किसने की? बाकी 2023 से लेकर 2027 तक विश्व मौसम विज्ञान संगठन की अध्यक्षता यूनाइटेड अरब अमीरात के पास में है और इसकी अध्यक्षता कर रहे हैं डॉक्टर अब्दुल्ला अल मंडोस। और प्रकृति के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ आईयूसीएन की विश्व संरक्षण कांग्रेस 2025 की मेजबानी करेगा यूनाइटेड अरब अमीरात ही। वैसे आप जानते हो अभी कोप 28 का आयोजन ये भी हुआ है यूएई में ही, ये भी ध्यान रखो। और अभी वैश्विक आयुर्वेद मेले का आयोजन ये तिरुवनंतपुरम में हुआ था। और मशीन कैन सी 2023 समिट का आयोजन हुआ था दुबई में। तो ये 2023 के कुछ इंपॉर्टेंट समिट से इनको ध्यान में रखना। बढ़ते आगे फिर बताओ, प्रोजेक्ट लायन के तहत किस वन्यजीव अभ्यारण्य में एशियाई शेरों को बसाया जाएगा? तो आंसर होगा बरदा वन्यजीव अभ्यारण्य। देखो, प्रोजेक्ट लायन के तहत गुजरात के बरदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में एशियाई शेरों को बसाया जाएगा। प्रोजेक्ट लायन की बात करें, इसकी शुरुआत होती है सन 2021 में और इसका उद्देश्य है भारत में एशियाई शेरों की आबादी के सामने आने वाले खतरों का समाधान करना। एशियाई शेर ये केवल गुजरात के गिर नेशनल पार्क में पाए जाते हैं और, और अब इस बरदा वन्यजीव अभ्यारण्य को एशियाई शेरों का दूसरा आवास स्थल बनाया जाएगा। वैसे आप जानते हो वर्ल्ड लायन डे हम कब मनाते हैं? 10 अगस्त को। वैसे प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब होती है? 1973 में। और अभी बाघों के ऊपर तो नई रिपोर्ट भी आई थी 2023 में, तो सबसे ज्यादा बाघ ये हमेशा की तरह मध्य प्रदेश में है, लेकिन डेटा इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि डेटा बदल गया है। मध्य प्रदेश में अब टोटल कितने टाइगर है? 785 है। उसके बाद कर्नाटक में है 563। और ये टाइगर डे कब मनाते हैं? 29 जुलाई को। तो ध्यान रखना, ये बढ़ते हैं आगे। फिर बताओ, अभी हाल ही में चर्चा में रहा अमृत वृक्ष आंदोलन का संबंध किस राज्य से है? तो आंसर होगा असम। अब ये चर्चा में क्यों, पहले तो ये बात करें, क्योंकि इस अमृत वृक्ष आंदोलन के लिए असम सरकार को 9 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड प्राप्त हुए हैं, इसीलिए ये चर्चा में रहा। और वैसे आप जानते भी होंगे असम सरकार ने इसी साल यानी कि 8 जून 2023 को ही ये अमृत वृक्ष आंदोलन की शुरुआत की थी, जिसका उद्देश्य है राज्य में वृक्षारोपण को बढ़ावा देना। और इस आंदोलन में हुआ क्या था, असम में एक दिन में 1 करोड़ पेड़ लगाए गए थे और इसी के लिए इसने ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए हैं। बात असम की है तो ये रहा मैप में असम। देखो असम की कैपिटल दिसपुर है, मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत बिस्वा शर्मा है और गवर्नर है गुलाब चंद कटारिया। असम में आपको जानते हो वांचुआ महोत्सव मनाया जाता है, बिहू महोत्सव मनाया जाता है, कामाख्या देवी का मंदिर यहीं पर है जहाँ पे लगता है अम्बुबाची का मेला। अभी आपको याद होगा असम के मुख्यमंत्री जी ने राज्य के दूसरे सबसे लंबे फ्लाई ओवर का उद्घाटन किया था।
जिसका नाम श्रद्धांजलि रखा है और इसकी लंबाई है 2.28 किलोमीटर। यहाँ पे मुख्यमंत्री लोक सेवा आरोग्य योजना शुरू हुई। अभी असम के गवर्नर गुलाब चंद कटारिया जी ने सरपंच संवाद नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च किया था और ईट राइट स्टेशन सर्टिफिकेट पाने वाला उत्तर पूर्वी रेलवे का पहला railway station Guwahati railway station बना था। और गुवाहाटी में याद आएगा बैडमिंटन के लिए राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र ये यहीं पे स्थापित किया गया। और आप जानते हो भारत का सबसे नवीनतम नेशनल पार्क, या यूं कहूं कि असम का सातवां नेशनल पार्क कौन सा है, तो यह है देहिंग पटकई नेशनल पार्क जो असम में है। इससे पहले छठा बना था रायमोना नेशनल पार्क। बाकी पांच यहाँ ऑलरेडी थे। काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि एक सिंग वाले गेंडू के लिए फेमस है, Nameri national park, Manas national park, Dibru Saikhowa national park और औरंग नेशनल पार्क। तो ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखना, बढ़ते हैं आगे। फिर बताओ राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस की थीम क्या है? तो आंसर होगा sustainable development for clean and healthy planet. तो ये बात कर रहे हैं अपन नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे की, जो हर साल 2 दिसंबर को मनाया जाता है। अब आप पूछोगे क्यों मनाते हैं और 2 दिसंबर को ही क्यों मनाते हैं, तो आपको याद होगा 2 और 3 दिसंबर की रात्रि को 1984 में भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी। तो उसी विनाशकारी घटना के बाद से हर साल 2 दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसे मनाने का उद्देश्य है पर्यावरण प्रदूषण के बारे में लोगों को जागरूक करना। अच्छा, ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि भोपाल गैस ट्रेजेडी में कौन सी गैस लीक हुई थी, तो मिथाइल आइसोसाइनेट, जिसका केमिकल फॉर्मूला होता है C H three N C O या फिर C two H three N O. और उस कंपनी का नाम क्या था जहां पे ये हादसा हुआ था, तो यूनियन कार्बाइड इंडिया कंपनी थी वो। और वैसे ये जो मिथाइल आइसोसाइनेट है इसका इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है? इसका प्रयोग रबड़ और चिपकाने वाले पदार्थों के उत्पादन में इसका प्रयोग किया जाता है। काफी जहरीली गैस होती है ये, तो ध्यान रखना ये। बाकी देखो 2 दिसंबर को आपने अभी कंप्यूटर लिटरेसी डे मनाया था, अंतर्राष्ट्रीय गुलामी उन्मूलन दिवस, international day for the abolition of slavery, ये भी मनाया। और उससे पहले 1 दिसंबर को वर्ल्ड एड्स डे मनाया था। तो ये दिसंबर के डेज है, इनको ध्यान में रखना। बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ अभी हाल ही में किस राज्य में 115 मिलियन वर्ष पुराने शार्क जीवाश्म खोजे गए? तो आंसर होगा राजस्थान। तो अभी हाल ही में खोजकर्ताओं ने राजस्थान के जैसलमेर क्षेत्र में भारत के पहले अर्ली क्रेटेशियस शार्क जीवाश्मों की खोज की है। ये शार्क जीवाश्म लगभग 115 मिलियन साल पुराने हैं। अभी रिसर्चर्स के अनुसार अर्ली क्रेटेशियस शार्क ये उस समय की है जब नई प्रजातियों का काफी विकास हुआ और पुरानी प्रजातियां गायब हुई। अब बात राजस्थान की है तो ये रहा मैप में राजस्थान। देखो इसकी कैपिटल जयपुर है और मुख्यमंत्री की अगर बात करें तो अभी यहाँ पे वोटिंग हुई और अभी तक यहाँ पे कांग्रेस की सरकार थी, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी थे।
लेकिन अब बीजेपी की सरकार यहाँ पे बनेगी और मुख्यमंत्री कौन होंगे अभी इसकी घोषणा नहीं हुई, लेकिन ऐसा कहा जा रहा है बाबा बालकनाथ यहाँ पे मुख्यमंत्री बन सकते हैं। जब ऑफिशियली ये शपथ ले लेंगे या जो भी मुख्यमंत्री बनेंगे मैं आपको बता ही दूंगा। अभी तो आप कैपिटल याद रखो जयपुर है और गवर्नर है कलराज मिश्र। वैसे अभी राजस्थान हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस कौन बने थे ये याद रखना, ऑगस्टिन जॉर्ज मसीह। अभी याद होगा राजस्थान के नाथद्वारा में बनाई जाने वाली पछुआई पेंटिंग को जीआई टैग मिला था। देश का पहला गिग वर्कर्स बिल ये पारित हुआ था राजस्थान में। इसी तरह से याद रखना राइट टू साइट या राइट टू हेल्थ पॉलिसी को लागू करने वाला पहला राज्य भी राजस्थान है। अभी राजस्थान के कोटा शहर की नंदिनी गुप्ता मिस इंडिया 2023 का खिताब इन्होंने जीता। अच्छा, आप लोग कमेंट करके बताना कि अभी राजस्थान में टोटल कितने जिले हो गए हैं। वैसे अंतर्राष्ट्रीय मरु फेस्टिवल का आयोजन ये जैसलमेर में होता है। एक ऊंट महोत्सव भी होता है, ये बीकानेर में होता है। अभी राजस्थान के सीकर में लक्खी मेले का आयोजन भी हुआ था। और आपको याद होगा मोदी जी ने राजस्थान के सीकर से यूरिया गोल्ड को लॉन्च किया था, जो मृदा में सल्फर की कमी को दूर करता है। ध्यान रखना ये पॉइंट्स। बढ़ते हैं आगे। फिर बताओ अभी हाल ही में छठे अंतर्राष्ट्रीय लघु फिल्म महोत्सव का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा वाराणसी में। तो अभी छठे इंटरनेशनल शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल का आयोजन ये उत्तर प्रदेश के वाराणसी में किया गया। आपको बता दूं पहली बार 2017 में इसका आयोजन हरियाणा में हुआ था। अभी 2023 में ये इसका छठवां संस्करण है जो हुआ है वाराणसी में। ये तीन दिनों तक चला और इसमें 44 देशों की 94 शॉर्ट फिल्मों को दिखाया गया। आयोजन किया किसने? उत्तर प्रदेश सरकार और पर्यटन मंत्रालय ने मिलकर के। इसका उद्देश्य है फिल्म, सांस्कृतिक पर्यटन और लघु फिल्मों को बढ़ावा देना। आपको याद होगा अभी international film festival of India का आयोजन हुआ था अभी, जो कि इसका चौवनवा संस्करण था, गोवा में हुआ। इसमें गोल्डन पीकॉक अवार्ड किसे मिला था बताओ, जो कि बेस्ट फिल्म के लिए दिया जाता है? तो याद रखना एंडलेस बॉर्डर नाम की मूवी को। ये एक पर्शियन फिल्म है जिसके डायरेक्टर हैं अब्बास अमीनी। और एक स्पेशल जूरी अवार्ड याद रखना ऋषभ शेट्टी को मिला कांतारा मूवी के लिए। बेस्ट वेब सीरीज का अवार्ड पंचायत सीजन टू को मिला था। और सबसे important Satyajit Ray life time achievement award ये मिला अमेरिकी एक्टर हैं माइकल डगलस उनको। ध्यान रखना ये। बढ़ते हैं आगे। फिर बताओ अभी हाल ही में भारतीय रेलवे ने रेलवे ट्रैक पर हाथियों की सुरक्षा के लिए कौन सा एआई सॉफ्टवेयर लॉन्च किया? तो आंसर होगा गजराज। तो अभी भारतीय रेलवे ने हाथियों की वजह से होने वाले रेल हादसों को रोकने के लिए गजराज नाम से एक सुरक्षा कवच लॉन्च किया है। ये सिस्टम, ये प्रणाली पूरी तरह से स्वदेशी है और इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया गया है। ये काम कैसे करेगा देखो, जब भी हाथी पटरियों के पास में पहुंचेंगे तो उनके पैरों से कंपन, वाइब्रेशन प्रोड्यूस होगा। तो ये जो सिस्टम है ये उससे सेंस कर लेगा उस वाइब्रेशन को और इसकी जानकारी ये अपने स्टेशन मास्टर को दे देगा, जिससे स्टेशन मास्टर को ये पता चल जाएगा कि रेल की पटरियों के आसपास या उस पर हाथी हैं और उसी के आधार पर वो ये फैसला ले सकेगा कि उसे अब ट्रेन को रोकना है।
और ये सिस्टम पटरियों के मतलब 200 मीटर के रेंज में ही हाथी आते ही एक्टिव हो जाएगा। मतलब इसकी रेंज है 200 मीटर। पटरियों से 200 मीटर की रेंज में जैसे ही हाथी आएंगे ये अपना काम करना शुरू कर देगा। तो गजराज इसका नाम है, ये ध्यान में रखना। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं अभी विश्व हाथी दिवस हम कब मनाते हैं? जिस दिन विश्व युवा दिवस मनाते हैं, इंटरनेशनल यूथ डे 12 अगस्त को। वैसे देश में अभी 33 एलिफेंट रिजर्व है। उत्तर प्रदेश का भी दूसरा एलिफेंट रिजर्व कौन सा बना था? तो उसका नाम है तराई एलिफेंट रिजर्व, ये याद रखना। भारत का पहला हाथियों के लिए अस्पताल खुला था मथुरा में, ये भी याद रखना। और किस राज्य ने भारत का पहला हाथी मृत्यु ऑडिट ढांचा पेश किया था? तो तमिलनाडु ने। और प्रोजेक्ट एलिफेंट ये कब का है? 1992 का है। सबसे ज्यादा हाथी आपको कर्नाटक में मिलेंगे। और अभी यूके सरकार ने बताओ किसे हाथी परिवार पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किया था? तो कार्तिक गोंजाल्वेस को। और कार्तिक गोंजाल्वेस कौन है पता है आपको? एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री का नाम आपने सुना होगा जिसे बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड मिला था अभी ऑस्कर में, जिसका नाम है द एलिफेंट विस्पर। एक एक्सरसाइज, मिलिट्री एक्सरसाइज आपको और याद आएगी, नोमेडिक एलिफेंट एक्सरसाइज। ये हम बताओ किस देश के साथ करते हैं? अभी 2023 में भी हमने किया था, मैंने कई बार आपको रिवीजन कराया इसका। ये होमवर्क प्रश्न है आपका, बताओ अब आप। हम बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में भारतीय नौसेना दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 4 दिसंबर को। तो हर साल 4 दिसंबर को इंडियन नेवी डे के रूप में मनाया जाता है। एक्चुअली में 1971 में भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान पाकिस्तान के खिलाफ ऑपरेशन ट्राइडेंट को लॉन्च किया गया था और उसी की सफलता के याद में ये दिन हम मनाते हैं। थीम है समुद्री क्षेत्र में परिचालन क्षमता, तत्परता और मिशन उपलब्धि। और इस बार ये नौसेना दिवस का आयोजन कहाँ पे किया गया बताया मैंने आपको कई बार, महाराष्ट्र में जो सिंधु दुर्ग किला है वहां पे इसका आयोजन हुआ। नेवल चीफ हमारे हैं आर हरि कुमार। अगर पूछेंगे एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है, 8 अक्टूबर को। और आर्मी चीफ विवेक राम चौधरी हैं। आर्मी डे आप जानते ही हो 15 जनवरी को होता है और आर्मी चीफ मनोज पांडे हैं। तो ध्यान रखना ये पॉइंट्स। बढ़ते हैं आगे। फिर बताओ अभी हाल ही में टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे तेज 4000 रन बनाने वाले अभी भारतीय कौन बन गए? तो आंसर होगा ऋतुराज गायकवाड़। तो अभी भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में रायपुर में जो शहीद वीर नारायण सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम है वहां पे इनके बीच में टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया और वहां पे 7 रन बनाते ही ऋतुराज गायकवाड़ ने एक नया रिकॉर्ड बना लिया, क्योंकि अब वे भारत के सबसे तेज 4000 टी ट्वेंटी रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। उन्होंने केवल 116 पारियों में ये रिकॉर्ड बनाया है। इससे पहले ये रिकॉर्ड भारतीय जो प्लेयर हैं के एल राहुल उनके नाम था। उन्होंने 117 पारियां लेकर के ये टी ट्वेंटी में चार हज़ार रन पूरे किए थे। अच्छा देखो, अभी हमने पढ़ा ऐसा करने वाले यानी कि टी ट्वेंटी में सबसे तेज चार हज़ार रन बनाने वाले पहले भारतीय बन गए ऋतुराज गायकवाड़। मैंने ये भी बता दिया एक सौ सोलह पारियों में ये कारनामा किया। लेकिन दुनिया में ऐसा करने वाले पहले व्यक्ति कौन है, यानी कि टी ट्वेंटी में सबसे से तेज चार हज़ार रन बनाने वाले? तो वेस्ट इंडीज के क्रिस गेल के नाम है ये रिकॉर्ड। एक सौ सात पारियों में उन्होंने ऐसा किया था। और ये भी बता दूं कि टी ट्वेंटी में सबसे तेज या सबसे पहले चार हज़ार रन पूरा करने का रिकॉर्ड भी उन्हीं के नाम है। सबसे पहले बल्लेबाज वही हैं ऐसा करने वाले। तो गाइज ये था आज का आपका Current Affairs का सेशन। उम्मीद करूंगा सेशन लेट जरूर मिला है लेकिन आपको पसंद आया होगा। हाँ, अब हमारा सेशन ओवर हो चुका है, तो अब मैं आपको बता सकता हूँ कि रीज़न क्या रहा। आप लोग जानना भी चाहोगे कुछ लोग कि लेट क्यों हो गया, आज मॉर्निंग में क्यों नहीं आया। आपको बताया कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया कि ईश्वर की कृपा से हमारे घर में एक नन्हा मेहमान आया जिसका नाम हमने कृष्ण रखा। और हिंदू परिवारों में आपको पता ही होगा, आपके घरों में आपके परिवारों में भी ये दिन आया होगा कभी ना कभी। तो उसके बाद में कुछ प्रोग्राम आयोजित करते हैं हम घर में, तो वही प्रोग्राम सेम हमारे घर में भी था। तो हमने लगभग ढाई सौ लोगों का प्रोग्राम आयोजित किया, पूरा अरेंजमेंट देखना पड़ता है। और कल समस्या क्या हो गई, यहाँ पे सुबह से ही पानी आना चालू हो गया, तो जो भी चीज़ें हमने सेट की थी वो सब खराब हो गई, सब प्लायर हो गई। तो सुबह से रात तक बस लगे हुए थे कि जितना आप समेट सकते हैं उसको समेट लें, जो चीज़ें बिगड़ चुकी है वो तो बिगड़ गई, लेकिन जितनी बची हुई है उसको जैसे तैसे संभाल सकें वो संभाल लें। तो उसी भागा दौड़ी में पूरा दिन पूरी रात निकल गई, इतने थक गए थे कि वीडियो बनाना तो बहुत दूर की बात है, पानी पीना या कुछ खाना ये तक याद नहीं रहा। कभी इधर भाग रहे हैं, कभी उधर भाग रहे हैं, कभी ये आवाज़ दे रहा है, कभी वो आवाज़ दे रहा है। तो इसीलिए मॉर्निंग में वीडियो नहीं आया था। लेकिन बस ईश्वर की कृपा रही कि जो लोग आए वो भूखे नहीं गए, भगवान ने इतना मान रख लिया। और मैं ये चाह रहा था कि बस छुट्टी ना हो कैसे भी करके, इसीलिए मैं ये वीडियो आपको बना करके दे रहा हूँ। मैंने इसमें पूरी जान लगा दी है, लेकिन फिर भी लेट हो ही गए। और अब कल के वीडियो में पूरी जान मैं फिर से लगाऊंगा कि मॉर्निंग में आपको जल्दी मिल जाए वीडियो, क्योंकि अब मैं फ्री हुआ हूँ, अब अगले के लिए काम करूँगा। तो प्लीज़ अगर मेहनत पसंद आई हो, वीडियो सेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में प्लीज़ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना। आप लोग देखते हैं आज इस वीडियो को आपका कितना प्यार मिलता है। बाकी इनकी क्विज भी मैं बना करके दूंगा आपको, Crack EXAM application में मिल जाएगी, PDF भी आपको मिल जाएगी, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चलो अभी कल के Current Affairs का भी मैं आपको क्विक रिविजन करा दूं, फिर सेशन एंड करते हैं। तो पहला प्रश्न पूछा गया था, United Nation Human Right Council Nansen शरणार्थी पुरस्कार 2023 मिला अब्दुल्लाही मायर को। फिर पूछा एआई आधारित मॉडल क्यू स्टार को किसने डेवलप किया? ओपन एआई ने। दुनिया में पहली बार सिकल सेल और थैलेसीमिया के इलाज के लिए कैसगेवी जीन थेरेपी को किसने मंजूरी दी? यूके। और फिर पूछा किस राज्य सरकार ने मिशन दक्ष नामक पहल शुरू की? बिहार ने।
और भारत अपना पहला एक्सरे पोलारीमीटर सैटेलाइट लॉन्च करेगा, उसका नाम क्या है? एक्सपोसेट। फ्रांसीसी पुरस्कार है Knight of the Order of Arts and Letters, और इससे किस भारतीय को सम्मानित किया गया? अर्शिया सत्तार को। किसने फास्टर 2.0 पोर्टल को लॉन्च किया? सुप्रीम कोर्ट ने, भारत की सुप्रीम कोर्ट ने। अभी अंतर्राष्ट्रीय गुलामी उन्मूलन दिवस मनाया गया 2 दिसंबर को। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने पहली बार कितना बाजार पूंजीकरण हासिल किया? 4 ट्रिलियन डॉलर। और अभी 1 दिसंबर 2023 को बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने कौन सा स्थापना दिवस मनाया? 59 नंबर का। अभी कल का होमवर्क प्रश्न देखेंगे और सेशन एंड करेंगे। फिर बताओ किस भारतीय ने रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 जीता? तो आंसर होगा रवि कन्नन। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।